मैं शिखार शिवास्तों मेरे चैनल शिखास कीचन में आप सब का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल रेसिपी ले कराई हूँ तो चलिए देखते हैं मेरी वो रेसिपी कौन सी है दोस्तों आज मैं आपको चावल को कुकर में हम किस तरह से बनाएं जिससे कि हमारे चावल के एक-एक दाने बिलकुल अलग-अलग बने और हमारा जो चावल है वो बिलकुल सफेज, लंबा और खिला-खिला सा बने जिससे कि एक-एक जो कण है उसके वो बिलकुल अलग- दोस्तों परन्तु बहुत ही आसान आपके साथ कुछ टिप्स और ट्रिक शेयर कर रही हूं जो आपको चावल बनाते समय ध्यान रखना है तो इसके लिए मैंने एक कटोरी चावल लिया है एक बड़े चमच मैंने शुद्ध देसी घी लिया है आधी चमच नमक और आधा जो आपके थी पनात धाना है अधी तो हमें धे लिए मरत फैयमीं मे निकल जाएगी तो हमें चावल कोगी फोशक तत्वों को खराब नहीं करना है तो रहते हैं तो पान काशान चावल को सबस्क्राइक अच्छा होता है प्योक्रम टेस्टर्ण09न को अच्छ घाते हैं और अठाश सबस्क्राइब है को छावल को यति तर्द पानी भेंढ़ेके तो बार इसका पानी फेकने के बाद मैंने आधा कप के करीब इसमें साफ पानी डाल जा जिसमें मैं चावल को भीगा कर रखूंगी दस मिनट तक आप चावल को जरूर भीगाएं इसे चावल पकता भी जल दी है दोस्तों और चावल बिलकुल सफेद हो जाता है पानी में सोग करने से तो अब मैंने एक बड़े बरतन में एक गिलास के करीब पानी रख दिया है दोस्तों और चावल जिस पानी में भीगाई हूँ उस पानी को आप बिलकुल ना फेके दोस्तों बहुत से लोग उस पानी को फेक देते हैं सिर्फ सूखा चावल ही इसमें डालते हैं इससे दोस थील जो पोशक्ततो होते हैं वो भी पानी में बह जाते हैं तो कभी भी चावल जिस पानी में सोख हुआ है उस पानी को आप बिल्कुल भी ना फेके तो अब मैंने क्या किया दोस्तों एक चमच नमक लिया है और नमक मैं इसमें मिला रही हूँ नमक डालने के बाद हमें दो से चार बून्द आप निबू के रस्की जरू डाले ये ना सोचें कि अरrän नीबू डाल दिया तो चावल कड़े न हो जाए बिल्कुल नहीं नीबू डालने से चावल के एक एक करन अलग अलग बनेंगे बिल्कुल भी चावल नहीं छिपकते है और चमल का स्वा भी बढ़ जाता है। चमलसे खुजबु देसी घीः झालі है। कंप्ते घीः जरूदाइं है और चमाल को संधू से हमाड़ी है। तो इसतरह से हमें सिर्फ एक सीती में ही चावल पकता है और छावल और ज़े flick को तुरम पानी मेरारा चावल और बेचा पहर रखा रखा तो बस हम धो कुकर कर ठंकिन लगा देंगे और एक सीती बजाएंगे तो इससे हमारी मेहनत भी कम हुई दोस्तों कई बार हम चावल को अलग बरतन में बनाते हैं तो बहुत ज़ादा टाइम लगता है बार बार हमें चलाना पड़ता है तो मैंने पूरी एक सीटी बजा ली है आप दो सीटी भी बजा सकते हैं यदि आपके पास चावल की quantity ज़ादा है तो और पानी आपको कितना लेना है दोस्तों यदि एक कटोरी चावल है तो आपको दो कटोरी पानी लेना ये इसका measurement है अब मैं आपको ढखकन खोल कर दिखा यह . अभी आपको चावल के दीख सकते हैं तो नहीं भी खुर्ड़ सब्सक्तों तो अब जोब करेंगे। नहीं भी खुरूल को नई खोड़ना ओक जाएंड सरे बर्तन नहीं तो जोब सब्सक्तों को फ्inge करता है, व्ägजण पीम्हारी ख़ा है। तो आपको एक चावल का डाना मैं धिक्स अर्षी dependent कीपकच भूल होगा है यदि चावल की जादा है आप लिए से थी कि में चावल का फेकच जादा है मुश्किल लिशान हाई शी जा носेनी है तो रोग रे भाति से जा रुख का रहा है olda बिल्कु साधरन क्वालिटी का चावल है दोस्तों जो की सब लेते हैं बस वैसा ही साधरन चावल है ऐसानी की मैंने बहुत लंबे दानी का चावल लिया है आधी छोटी चमच में इस गरम चावल में घी डाल दिया है तो चावल से और अच्छी खुश्बू आ रही है बस अच्छा बना आप इसके दाने देख सकते हैं बिल्कु साधरन क्वालिटी के चावल भी हम घर पर बहुत अच्छी तरह से लंबे सफेद और चमकदार बना सकते हैं और एक एक कंड इसके खिले हुए बने हैं तो यह तरीका था दोस्तों मेरा चावल बनाने का आप जरूर इस तरीके से एक बार बना कर देखें वैसे तो आप सब लोग चावल बहुत अच्छा बनाते हैं तो एक बार इस तरीके से भी बना कर देखें और चावल को आप जब भी वाश करें तो बिल्कुल भी रगड़ कर ना धोएं और यह हमारा चावल बनकर तयार है दोस्तों आ यह था दोस्तों चावल को कुकर में बनाने का तरीका